नए साल का नया दिन, नए एडवेंचर के नए राइड के साथ, एक नई जर्नी के साथ। So hey what is up everybody, this is Danish and you are watching DannyDiction. तो साल का है पहले दिन और सबसे पहले बात आप सभी को happy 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 new year, happy 2020। बहुत बधाई है आप सबको। मुझे आज सुबह निकलना है कहीं दूर, यहाँ से 400 किलोमीटर के आसपास दूर। मैं अकील भाई के साथ जाने वाला हूँ यहाँ से gangavati, जो bhatkal से 400 किलोमीटर है, and on a single bike दो लोग, जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एडवेंचर रहने वाला है, काफ़ी लंबी जर्नी वाली है और ये ब्लॉग काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। सो मैं फटाफट तैयार होता हूँ क्योंकि मैं एक घंटे में यहाँ से निकलने वाला हूँ। So finally we are ready and we are ready to go. अब फाइनली हम निकल चुके हैं राइड के लिए। हमारे साथ दो गाड़ियाँ हैं, एक बड़ी वाली ट्रक है जिसमें दो गाड़ियाँ ऑलरेडी लोडेड है, जो स्टंट बाइक से, जो अखिल बाइक की है, और हमारे साथ है एक माइटी बीस्ट, एक परफेक्ट लॉन्ग राइड के लिए इससे अच्छा आपको और क्या चाहिए। और ये ऐसी वैसी ड्यूक 250 नहीं है, ये फुल्ली कस्टमाइज स्टंट बाइक है। मतलब इसका सबसे बड़ा मैं आपको कस्टमाइजेशन दिखाता हूँ। इसमें लगा है बड़ा वाला chain spocket, जिसकी वजह से पावर आप बहुत सही तरह से फील कर सकते हो। और मैं दिखाता हूँ अखिल भाई की बाकी दो गाड़ियाँ, मतलब अखिल भाई और उनका पार्टनर की, जो यहाँ पे है, आप देख सकते हो। So let's go for the ride then.
I will be catching Pokemon in New York City. I wanna live the life.
हो गया। आप बाइक जो है ऑफिशियली रेडी है ये लॉन्ग राइड के लिए, जिसके नाम ने इसकी चेन लूपिंग भी करके रखी थी। और अब बात ऐसी है कि अभी जो राइड मेन राइड है वो अखिल भाई करने वाला है, मैं फिलहाल पीछे बैठने वाला हूँ, तो मैं बस राइड एंजॉय करने वाला हूँ। आफ्टर लंच शायद मैं बाइक चलाऊंगा क्योंकि मैंने पूछा नहीं उनसे। देखेंगे क्या कैसा होने वाला है।
अब दखल अंदाजी के लिए हमें खेद है, लेकिन ये खेद बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो बातें अकी भाई ने अपने वीडियो में बताई है फ्यूल और टैंक के रिलेटेड, मैं आपको घुमा फिरा के वही बातें कहने वाला हूँ, लेकिन थोड़ा ज़्यादा डिटेल्स में। अब मुझे बताओ कि आप कोई लंबी जर्नी प्लान करते हो और फाइनली आप उसके लिए निकलते हो तो सबसे पहले कहाँ पे जाओगे? Petrol pump, isn't it? और अगर जर्नी काफ़ी लंबी है तो ऑब्वियसली सबसे पहले आप उसका टैंक फुल कराने वाले हो। तो वही काम करने के लिए थे हम गए थे पेट्रोल पंप। अब बात कुछ ऐसी है ना, जो नॉर्मल ड्यूक 250 होती है उसका जो फ्यूल कैपेसिटी होता है that is in and around 14 litres, लेकिन जो हमारी वाली ड्यूक 250 थी उसकी fuel capacity was only 7 to 8 litres. अब रीज़न मैं आपको बताता हूँ, अकी भाई एक स्टंट राइडर है तो उन्होंने अपनी गाड़ी की टैंक जो है चपटी कर रखी है, क्योंकि जब भी कोई स्टंट राइडर कोई एक्सट्रीम व्हीली स्टंट परफॉर्म करता है उसको ना टैंक पे ग्रिप चाहिए होती है बैठने के लिए, ताकि कोई रिस्क ना हो। अगर टैंक राउंड होता है ना तो उसमें काफ़ी रिस्क होता है फेलियर के, तो वो अपना टैंक फ्लैट कर देते हैं अपनी फ्यूल कैपेसिटी को सेक्रीफाइस करके। अब यही फ्यूल कैपेसिटी के साथ हम लोगों ने कितने बार पेट्रोल भराया, कितना पेट्रोल यूज़ किया और उस बड़े वाले स्पॉकेट और उस एग्जॉस्ट के साथ उनको कितना माइलेज मिला, सब बताएंगे यहाँ पे, क्योंकि मैं तो यही हूँ आपको बातें बताने के लिए, आप वही हो ना, बस वहीं पे जमे रहो, वहीं पे डटे रहो और वीडियो देखो एंड तक, सब बातें निकलती रहेंगी।
I will be catching Pokemon in New York City. I wanna live the life. I will be catching Pokemon in New York City. I wanna live the life.
तो हमने लिया यहाँ पे ब्रेक कुछ टाइम के लिए, क्योंकि हम गाड़ी 60 किलोमीटर चला चुके हैं और ये राइड स्टार्ट करने से पहले हमने गाड़ी का टैंक फुल किया था, टोटली फुल। लेकिन अब यहाँ पे सीन कुछ ऐसा है कि ये टैंक हाफ हो चुका है बस 60 किलोमीटर में। रीज़न मैं आपको बताता हूँ मैं, इसका chain spocket, अब इसका chain spocket इतना बड़ा है पता है कि इसकी परफॉर्मेंस एकदम ना स्पोर्ट्स बाइक के लेवल पे लेके जाते हैं, लेकिन माइलेज भी स्पोर्ट्स बाइक के लेवल पे लेके जाते हैं क्योंकि उनकी भी माइलेज कम हो जाती है। अब इसके वजह से सीन कुछ ऐसा हुआ है कि जो चेन लुब्रिकेशन हमने की थी यहाँ पे, इसका पूरा ऑयल मेरी बॉडी पे उछल रहा है क्योंकि मैं पिलियन राइडर हूँ यहाँ पे, और हम इसको इस चेन को कवर भी नहीं कर सकते क्योंकि इसका स्पॉकेट इतना बड़ा है कि पूरे मार्केट में, पूरे दुनिया में इसका कुछ कवर अवेलेबल नहीं है। तो मुझे अभी तो मुझे लगता है कि काफ़ी ऑयल उछल चुका है, अभी नहीं उछलने वाला, लेकिन भाई मैं तो गंदा हो गया इसमें। <laughs> एनीवेज, अब अपने सिटी से 100 किलोमीटर दूर कोई और सिटी में जाने के बाद आपको कोई अच्छा सा रेस्टोरेंट दिख जाए तो भाई जाहिर सी बात है भूख तो लगेगी ही ना। फिर क्या था, राजकुमारी आ गए अपने यहाँ, तो नहीं समझे बताता हूँ। बहुत मेहनत लगी थी इसके लिए। तो कैसा लगा? मुझे तो यार बहुत सही लगा, क्योंकि जो अखिल भाई की जो ड्यूक है भाई साहब क्या गाड़ी है, मतलब जो उसका बड़ा वाला स्पॉकेट है ना, उसकी वजह से जो पिकअप और पावर मिलता है भाई साहब क्या मजा आता है गाड़ी चलाने में। लेकिन इसी की वजह से एक ड्रॉबैक है, जो टॉप स्पीड है आप 105 से ज़्यादा आगे नहीं लेके जा सकते गाड़ी को, क्योंकि इसका जो 60 वाला जो स्पॉकेट है ना वो उतनी स्पीड आपको अलाउ नहीं करेगा। लेकिन हमको गाड़ी खींचने में लाइक पिकअप में मजा आ जाएगा पावर वगैरह में, लेकिन नो तुम इससे ज़्यादा खींच नहीं सकते उतने बड़े वाले पॉकेट के साथ। तो बात करता हूँ मैं हैंडलिंग की। लाइक duke 250 की हैंडलिंग है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है। सिटी में एवरेज राइड के लिए बहुत सही हैंडलिंग है, लेकिन अगर आप लॉन्ग राइड्स के लिए निकलते जो इसका पोजीशन है ना, लाइक उसकी वजह से आपका बम्बाड़े में बहुत पेन होगा लॉन्ग राइड्स में स्पेशली, क्योंकि हम लोग जब गाड़ी चला रहे थे ना बहुत बार बीच बीच में हमको गाड़ी खड़े रह के चलाने की ज़रूरत पड़ रही थी, तब सोच सकते हो कि क्या कंडीशन हो सकती है। और हमारे इंडियन रोड्स की बात करो तो भाई हमारे इंडियन रोड्स इतने नालायक है पता है, हम लोग लाइक एक एक गांव से जा रहे थे हम लोग हाईवे से, और एक एक गांव से एक एक गांव के कंडीशन ऐसे थे कि वहाँ पे हाईवेज ही नहीं थे, और रास्ता भाई साहब इतना गंदा आ रहा था बीच बीच में, मैं क्या ही बताऊं आपको रास्ते के बारे में, मतलब कई जगह तो रास्ते थे ही नहीं, ऐसे ऐसे गाड़ी चला रहे थे हम लोग। और अगर मैं सस्पेंशन की बात करूँ ड्यूक की, तो भाई ड्यूक के जो सस्पेंशन है ना that is very good, awesome बोलूंगा, बहुत अच्छे है, लेकिन ट्रैक्स और स्मूथ रोड्स के लिए जो अपने इंडियन रोड्स है ना भाई उसके लिए वो सस्पेंशन नहीं है, क्योंकि वो सस्पेंशन इतने सॉफ्ट है पता है, जब दो राइडर्स होते हैं ना तो पीछे का सस्पेंशन बहुत ज़्यादा नीचे आता है उसका। और मुझे पर्सनली लगता है कि जो इंडियन रोड्स के लिए जो गाड़ी होती है उसके सस्पेंशन थोड़े हार्ड होने ही चाहिए, क्योंकि इंडियन रोड्स है भाई, मतलब कैसे भी रास्ते आ सकते हैं। और इसके लिए I am not like, मुझे नहीं लगता कि उतने सॉफ्ट सस्पेंशन सूटेबल है इंडियन रोड्स के लिए, लेकिन ओवरऑल गाड़ी बहुत अच्छी है। तो बस इसी की वजह से जो आखिरी के 100 किलोमीटर थे हम लोग, मैंने टाटा एस में निकाले गौस भाई और हसन भाई के साथ।
ताकि जो अखिल भाई के जो गाड़ी का जो नी पैड है या फुटरेस्ट है उन्होंने थोड़ा मॉडिफाई करके थोड़ा उसको थोड़ा बड़ा वाला बिठाया है, जिसकी वजह से जब मैं पीछे बैठ रहा था ना तो वो टायर में लग रहा था ऊपर नीचे होके। तो इसीलिए कुछ गाड़ी के साथ कुछ बुरा ना हो, हमने सोचा कि भाई किसी एक को उसमें टाटा एस में फिट करेंगे, तो इसकी वजह से मैंने बाकी की जर्नी टाटा एस में निकाली। और यार माइलेज की बात तो थोड़ा बाद में ही करेंगे तो ये ठीक रहेगा।
फिर चलते चलते हो गई शाम और शाम से हो गई रात, and finally we reached.
386 kilometre के 13 घंटे की राइड के बाद हम फाइनली पहुंच चुके हैं gangavati. अब gangavati में हमने गवर्नमेंट सर्किट नाम के गेस्ट हाउस में हमने स्टे लिया हुआ है, तो थोड़ा दिखाई लेता हूँ कि ये गेस्ट हाउस कैसा है।
Gotta go, gotta see things, see new faces and brand new things.
क्या है ये?
Gotta go places and do things, maybe to forget.
क्या है ये भाई, इधर रोशनी ही नहीं है। तो आप बाकी हमारे इंडिया के बड़े बड़े व्लॉगर्स हैं, उनकी एक अल्टीमेट फैंटेसी होती है कि वो जब भी किसी होटल में जाते हैं उसका बाथरूम या उसका टॉयलेट बहुत से दिखाते हैं, और आज ये मुराद मैं भी पूरी करने वाला हूँ। हाँ हा हा हा, आनंद ही आनंद, आनंद ही आनंद। ये बहुत सही है, मतलब क्या ही बताऊँ यार, मेरे को लाइक इतना लग्जरियस फील हो रहा है खास करके इसको देख के, अब मैं क्या ही बताऊँ। आप देखो ये गेस्ट हाउस में हमारी खातिरदारी करने के लिए कोई भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक स्पेशल ऐसा प्राणी है जो हमारी खातिरदारी करने वाला है। वैसे ये जो है गौस भाई हमारे हैं, इनका फिटनेस का राज किसी को नहीं पता, लेकिन आज यहाँ पे आके ना हमको बहुत इनका बहुत पौष्टिक खाना मिला है।
Tomorrow.
सुबह के 10 बज रहे हैं और मैं अभी अभी उठा हूँ। मतलब अभी मैंने आपको अंदर का नज़ारा तो दिखा दी है, थोड़ा बाहर के भी नज़ारे देख लो यार। अब आप मुझे बताओ कि सुबह सुबह ऐसे नज़ारे के साथ अगर आपको गर्म चाय की प्याली मिल जाए यार तो और क्या चाहिए ज़िंदगी में। और हमको प्याली मिल भी गई और हम फटाफट नाश्ता करके अखिल बार उनकी टीम निकल गया प्रैक्टिस के लिए और मैं निकल गया उनकी रिकॉर्डिंग के लिए। And yeah I am working with aki d hot pistonz as his cameraman, as his editor. <laughs> तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं ये व्लॉग क्यों बना रहा हूँ, तो this is the answer.
और वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई इंडिया के number 1 stunt rider, that was Sachin rider boy. मतलब हमारी मुलाकात वहाँ पे पहली ही थी और हम लोगों ने पहली मुलाकात में वहाँ पे टिकटॉक बना डाला और that was a totally scripted TikTok, okay, जज मत करना।
वेल, तो आज हमारे साथ है इंडिया के नंबर 1 स्टंट राइडर जिसका नाम है sachin rider boy. तो कैसा लगा आपको मेरे चैनल पे आके? आपके मुंह से बात आ रहा है।
तो यही थी मेरी एक दिन की कहानी, आप सबको थी मुझे बतानी। तो सबसे ज़रूरी सवाल पे आ जाते जिसमें आप सब लोग इंटरेस्टेड थे कि उस बड़े वाले स्पॉकेट के साथ और उस एग्जॉस्ट के साथ ड्यूक 250 ने कितना माइलेज दिया। तो मैं आपको थोड़े डिटेल में बताता हूँ। हम लोगों ने टोटल जाने का और आने का मतलब bhatkal से gangavati, gangavati टू bhatkal हम लोगों ने ट्रैवल किया इन एंड अराउंड 780 kilometre, जिसके लिए हमको लगा 42 लीटर्स ऑफ पेट्रोल, जिसका हमको पड़ा 3000 से 3500 के लगभग। मतलब जाने का 1600, आने का 1600 अप्रॉक्सीमेटली। और जो फुल टैंक हमको जो एवरेज मिला, जो 8 लीटर्स की टैंक थी, उसको हमको लाइक 120 लीटर में वो पूरी टैंक खाली हो रही थी। हम लोगों ने लाइक उसको अच्छे से उसको कैलकुलेट किया, so that was around 120 kilometres. So आप समझ सकते हो कि 5 से 8 बार हम लोगों ने उसको भरा है, क्योंकि मैं लाइक पूरी जर्नी के लिए मैं तो ड्यूक पे नहीं था। सो मैं एक अप्रॉक्सीमेट आपको एक रेशियो बता के दे रहा हूँ यहाँ पे। और माइलेज वॉज 18.5 किलोमीटर, जो आप सभी को बहुत डेस्परेट थे आप लोग, मतलब आप सब लोग तो डेफिनेटली इसके लिए डेस्परेट हो गए, क्योंकि मैंने कमेंट्स पढ़ा है वहाँ पे अखिल भाई के वीडियोस पे। So this is the answer, mileage was 18.5 kilometres. बस खुश। सो thank you अखिल भाई for making me a part of your journey, for making like इतना अच्छा एक्सपीरियंस मैंने आप लोगों के साथ देखा है, आप लोगों के साथ किया है, बहुत ज़्यादा मज़ा आया। लाइक सचिन भाई के साथ, मयूर भाई के साथ, हसन भाई के साथ भी हम 4 लोग थे एज ए टीम, हम लोगों ने बहुत अच्छे से काम किया, मुझे बहुत मज़ा आया आप लोग के साथ काम करके। So like this was my experience working with aki d hot pistonz. बस यार यही बातें थी बताने के लिए। और अगले वीडियो के लिए हम निकल रहे हैं हम्पी, क्योंकि शो खत्म होने के बाद हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम अगले दिन हम्पी निकलेंगे। सो नेक्स्ट व्लॉग आ रहा है हम्पी पे। Stay tuned, press that subscribe button and hit that like button, ताकि मेरी वीडियो का रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है। अगर आप यहाँ तक देख रहे हो तो डेफिनेटली आप लोगों को वीडियो पसंद आई ही होगी। तो मैं भी चलता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट।